Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूं कि फेस ब्लीच किस तरीके से की जाती है, ब्लीच करने के क्या बेनिफिट हैं, कितने दिन बाद आपको ब्लीच करने चाहिए और कौन सी स्किन पर कौन सी ब्लीच सूट करेगी। फुल प्रोसीजर मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, तो बने रहे वीडियो पर। गाइस, ब्लीच स्टार्ट करने से पहले मैंने क्लाइंट को टावल लगा दिया है ताकि ब्लीच से उनके कपड़े गंदे ना हो। उसके बाद मैंने एक फेशियल बैंड वियर करवा दिया है ताकि ब्लीच का इफेक्ट उनके सिर के बालों पर ना हो, क्योंकि ब्लीच से क्या होता है, हमारी स्किन के जो हेयर्स होते हैं ब्लॉन्ड हो जाते हैं। तो ऐसे में आपने ध्यान देना है कि अच्छे से आपने फेशियल बैंड वियर करवा लेना है। फेस को क्लीन करने से पहले मैंने वेट टिश्यू पेपर का यूज़ करके स्किन की प्लेन क्लीनिंग कर ली है, यानी बिना किसी क्लीजिंग मिल्क के स्किन की क्लीनिंग करने को प्लेन क्लीनिंग कहते हैं, ताकि जो भी गंदगी ऊपर ऊपर से है वह ऐसे ही रिमूव हो जाए। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ क्लीजिंग मिल्क का। गाइस, क्लीजिंग मिल्क का यूज़ करने से क्लाइंट की स्किन में जितनी भी गंदगी, धूल मिट्टी होगी वह बहुत अच्छे तरीके से रिमूव हो जाएगी। गाइस, अगर आपके क्लाइंट ने मेकअप लगा रखा है तो पहले आपने क्लाइंट की स्किन पर से मेकअप रिमूव करना है, उसके बाद आपने फेस पर क्लीनिंग करनी है। क्लीजिंग मिल्क का यूज़ करके आप ईजिली क्लाइंट की लिपस्टिक, काजल वगैरह अच्छे से रिमूव करें, उसके बाद क्लीजिंग करें। क्लीजिंग आपने करनी ही है, चाहे आप किसी की ब्लीच करें, डी टेन करें, आप किसी की स्किन से रिलेटेड जो भी वर्क कर रहे हैं उसमें क्लीजिंग सबसे पहले की जाती है। क्लीजिंग का यूज़ करने से जितनी भी गंदगी, धूल मिट्टी, डस्ट, डेड सेल्स क्लाइंट की स्किन में जमे हुए हैं वह बहुत अच्छे तरीके से रिमूव हो जाते हैं। गाइस, जब आप क्लीजिंग मिल्क का यूज़ करते हैं तो आपने छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना है। आपने ध्यान रखना है कि आपका हाथ बिल्कुल सॉफ्ट चलना चाहिए, आपने प्रोडक्ट को स्किन में पेनिट्रेट नहीं करवाना, साथ ही साथ पानी का हाथ लगाते रहना है, हल्के हाथ से मसाज देनी है। उसके बाद मैंने वेट टिश्यू पेपर का यूज़ करके जितना भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट है स्किन में से रिमूव कर दिया है। देखिए, क्लीजिंग मिल्क का यूज़ करने से ही क्लाइंट की स्किन में कितनी ज़्यादा शाइन आ चुकी है। गाइस, जब फेस पर क्लीजिंग मिल्क का यूज़ किया जाता है ना, स्किन के जो पोर्स होते हैं ओपन हो जाते हैं, तो ऐसे में उनको रीशेप करने के लिए मैंने यूज़ किया था रोज़ वाटर का। उसके बाद मैंने लिया है वैदिक लाइन का मॉइस्चराइज़र, क्योंकि ये जो मेरी क्लाइंट है टीनेज गर्ल है, तो ऐसे में मैं डायरेक्ट इनके फेस पर ब्लीच की एप्लीकेशन नहीं करूँगी। वैसे मोस्टली जितने भी क्लाइंट मेरे पास आते हैं मैं सभी के फेस पर पहले मॉइस्चराइज़र की एक लेयर लगा देती हूँ, उसके बाद ही ब्लीच की एप्लीकेशन करती हूँ, ताकि कोई भी ब्लीच का साइड इफेक्ट उनके फेस पर ना हो। ब्लीच मैं यूज़ कर रही हूँ वैदिक लाइन की गोल्ड ब्लीच, जो कि काफ़ी अच्छी ब्लीच है। अगर आप मेरे चैनल पर फिर आपने मेरे चैनल की बहुत सारी वीडियोस देख रखी हैं तो आपने देखा होगा कि मैं मोस्टली वैदिक लाइन की ब्लीच यूज़ करती हूँ, जो कि काफ़ी सेफ़ रहती हैं, हर्बल ब्लीच होती हैं, एवरी टाइप ऑफ स्किन को सूट करती हैं, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आता है। बिल्कुल भी इन ब्लीच से स्किन पर ईचिंग नहीं होती। आपने क्रीम ब्लीच ले लेनी है क्लाइंट की स्किन के अकॉर्डिंग। उसके बाद एक्टिवेटर की मात्रा आपने क्लाइंट के हेयर्स के अकॉर्डिंग डालनी है। मेरे क्लाइंट के फेस पर अच्छे खासे जो हेयर्स हैं, इसलिए मैंने एक्टिवेटर की मात्रा थोड़ी ज़्यादा ली है। अगर आपके क्लाइंट के फेस पर कम हेयर्स हैं तो आप एक्टिवेटर की मात्रा कम कर दें। उसके बाद आपने बहुत अच्छे तरीके से क्रीम ब्लीच और एक्टिवेटर को आपस में मिक्स कर देना है। मिक्सिंग करते समय ध्यान देना है कि आपके जो एक्टिवेटर के कण है क्रीम ब्लीच में बिल्कुल मिक्स हो जाने चाहिए।
आपने फिंगर से टच करके देखना है कि आपके एक्टिवेटर के कण कहीं आपको फील तो नहीं हो रहे, क्योंकि कई बार क्या होता है लोग मिक्सिंग अच्छे तरीके से नहीं करते, ब्लीच क्रीम को डायरेक्ट फेस पर लगा देते हैं, जिससे क्लाइंट को काफ़ी इचिंग होती है, उनके फेस पर रेडिश हो जाती है। कई बार क्या होता है उसी की वजह से स्किन बर्न भी हो जाती है। तो आप
तो गाइज़ आपने इस बात का हमेशा ध्यान देना है कि एक्टिवेटर के कण क्रीम ब्लीच में बहुत अच्छे तरीके से मिक्स हो जाने चाहिए। एप्लीकेशन करने के लिए मैंने ब्रश का यूज़ किया है। फिंगर से ना लगाएं, फिंगर से क्या होता है काफ़ी इचिंग होने लगती है फिंगर्स में। क्लाइंट के फेस पर ज़्यादा जहाँ हेयर्स होते हैं ना, जैसे साइड ब्लॉक्स के इन पर ज़्यादा हेयर्स हैं, तो ऐसे में वहाँ पर आपने ब्लीच की एप्लीकेशन पहले कर देनी है, फिर धीरे धीरे पूरे फेस पर ब्लीच लगाएँ। जब आप ब्लीच लगाते हैं तो आपने ध्यान देना है कि आईब्रोज़ को छोड़ देना है, अंडर आइज़ में ज़्यादा क्लोज की साइड ब्लीच ना लगाएं, उससे क्लाइंट को ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, आंखों में आंसू वगैरह आने लगते हैं। छोटी छोटी बातों का ध्यान रखते हुए ही आपने ब्लीच की एप्लीकेशन करनी है। यह तो था ब्लीच को लगाने का सही तरीका। अब मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ कि ब्लीच क्यों की जाती है। जब हमारे फेस पर ब्लैक कलर के हेयर्स होते हैं तो उनकी वजह से हमारी जो स्किन टोन होती है काफ़ी डार्क लगती है, स्किन काफ़ी डल लगता है। और हम जब कोई क्लाइंट ऐसा आकर बोलता है कि मुझे फेस पर इंस्टेंट ग्लो चाहिए तो उसके लिए ब्लीच बनाया गया है। ब्लीच से क्या होता है, हमारी स्किन पर जो हेयर्स होते हैं वह कलरलेस होकर हमारी स्किन टोन के हो जाते हैं, ब्लॉन्ड हो जाते हैं,
जब ब्लीच से हमारी स्किन के जो हेयर्स होते हैं ब्लैक से ब्लॉन्ड हो जाते हैं तो।
का जो टोन होता है अप हो जाता है। ब्लीच का यूज़ करने से हमारे फेस पर जो छोटे-छोटे मार्क होते हैं, पिंपल्स के निशान होते हैं, वह लाइट हो जाते हैं। अगर हमारे हमारे फेस पर पिगमेंटेशन है तो वह भी काफ़ी लाइट हो जाती है। और ब्लीच का यूज़ करने से हमारी स्किन काफ़ी ग्लोई लगने लगती है, काफ़ी अच्छा एक रिफ्रेशिंग लुक आ जाता है। ब्लीच का यूज़ करने से हमारी स्किन की टैनिंग भी काफ़ी हद तक कम हो जाती है। काफ़ी अच्छा रिजल्ट अगर आपको इंस्टेंटली चाहिए तो आप ब्लीच करवा सकते हैं। ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि आपको करवाते ही रिजल्ट देगा, तो इसलिए लोग ब्लीच करवाते हैं ताकि उनके फेस पर इंस्टेंट रिजल्ट आए। गाइज़ अगर आप कंफ्यूज रहते हैं कि कौन सी स्किन पर कौन सी ब्लीच करें, तो ब्लीच जो होती हैं हर ब्लीच हर स्किन को सूट करती है। पर अगर आप जानना चाहते हैं तो मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर मेरे पास कोई डस्की कॉम्प्लेक्शन वाला क्लाइंट आता है तो मैं मोस्टली उनके फेस पर डायमंड ब्लीच का यूज़ करती हूँ। फेयर कॉम्प्लेक्शन पर मैं गोल्ड ब्लीच का यूज़ करती हूँ। अगर मेरे पास कोई ड्राई स्किन वाला क्लाइंट आ रहा है जिसकी स्किन ओवर ड्राई हो रखी है, फेयर कॉम्प्लेक्शन है, तो मैं उस पर गोल्ड ब्लीच का यूज़ करती हूँ। काफ़ी अच्छा रिजल्ट आता है। गाइज़ अगर आपको कोई ब्लेमिश वाला क्लाइंट मिल रहा है तो आप उनके फेस पर पपाया ब्लीच का यूज़ करें। अगर आपके क्लाइंट के फेस पर ओवर ब्लेमिशेज हो रखी हैं तो आप उन्हें ब्लीच अवॉइड करें, आप उनको डी टेन की सर्विस दें। ब्लीच की एप्लीकेशन करने के बाद फाइव मिनट्स बाद आपने ब्लीच को घुमा देना है। क्लाइंट के लिप्स पर और आइज़ पर मैंने डी टेन का यूज़ किया है ताकि ब्लीच करवाने के बाद लिप्स और आइज़ का एरिया अलग से डार्क डार्क दिखाई ना दे। आप भी ऐसा कर सकते हैं अगर आपको अच्छा रिजल्ट चाहिए। अब मैं ब्लीच को चेक कर रही हूँ।
क्लाइंट की स्किन पर ब्लीच आपने चेक करनी है उतारने से पहले। पहले मैंने पाँच मिनट बाद घुमाई थी, फिर उसके बाद मैंने केवल टेन मिनट्स और रखे हैं, क्योंकि मेरी जो क्लाइंट है इनको ज़्यादा अपने फेस के हेयर्स ब्लोंड नहीं करने थे, तो फिफ्टीन मिनट बाद हमने ब्लीच को उतार दिया है। उतारने से पहले आपने अच्छे से चेक कर लेना है कि हेयर्स कितने आपने ब्लोंड करने हैं, आपको पता होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने ब्लीच उतार दी और देखा कि हेयर ब्लोंड नहीं हो और क्लाइंट बोल रहा है कि आप दोबारा ब्लीच करो, तो ऐसा करने में आपको भी प्रॉब्लम होगी, क्लाइंट का भी टाइम वेस्ट होगा। तो आपने देखना है कि पहले अच्छे से चेक कर लें।
तो देखिए कितना अच्छा इनके फेस पर रिजल्ट आ चुका है। प्रॉपर तरीके से हेयर्स जो हैं ब्लॉन्ड होकर इनकी स्किन के हो गए हैं, जिससे कि इनका जो स्किन का टोन है काफ़ी अप हो चुका है। अब मैं यूज़ कर रही हूँ रोज़ वाटर का। ब्लीच का यूज़ करने के बाद जब ब्लीच रिमूव कर देती हूँ तो मैं रोज़ वाटर का यूज़ करती हूँ ताकि क्लाइंट की स्किन में कूलिंग इफेक्ट आए, काफ़ी अच्छा सूदिंग इफेक्ट आता है। आप भी इस तरीके से टोनर का यूज़ करें। उसके बाद भी आपने क्लाइंट की स्किन को कभी भी ऐसे नहीं छोड़ना, आपने अच्छे तरीके से मॉइस्चराइज़र का यूज़ करना है। इससे क्लाइंट की स्किन में एक प्रोटेक्शन की लेयर चढ़ जाती है। अगर आपका क्लाइंट कहीं बाहर धूप में जाने वाला है तो आप मॉइस्चराइज़र का यूज़ करने के बाद सनस्क्रीन को भी ज़रूर क्लाइंट के फेस पर अप्लाई करें। मॉइस्चराइज़र मैं यूज़ कर रही हूँ वैदिक लाइन का चंदन वाला, जो कि काफ़ी अच्छा है, एवरी टाइप ऑफ स्किन को सूट करता है और ड्राई स्किन के लिए तो बेस्ट है क्योंकि इस पर मेंशन किया गया है स्पेशली फॉर ड्राई स्किन। काफ़ी अच्छे तरीके से आपने मॉइस्चराइज़र का यूज़ करना है, स्किन पे बहुत अच्छे तरीके से मॉइस्चराइज़र को पेनिट्रेट करवा देना है। क्लाइंट को बोलना है कि 24 आवर्स तक आपने फेस पर फेस वॉश, साबुन वगैरह का यूज़ नहीं करना और उसके बाद आफ्टर केयर के लिए भी बोलना है कि आपने डेली फेस पर मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाना है ताकि आपके फेस पर एक अच्छा सा ग्लो आ जाए। तो चलिए मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care, bye bye, thanks for watching, thank you.